लेकिन मालूम है कि मैं तोड़ूंगा। धनुष बोला हाँ ये भी पता है कि आप तोड़ेंगे, लेकिन तोड़ेंगे तो तुम्हें कष्ट होगा। धनुष बोला नहीं, बिल्कुल नहीं होगा कष्ट। अरे जो टूटता है उसको कष्ट होता ही है। धनुष बोला ये राजाओं के हाथ से अगर मैं टूटता तो बड़ा कष्ट होता मुझे, लेकिन परमात्मा के हाथ से अगर मैं टूटूंगा तो मुझे विश्वास है कि परमात्मा फेंकेगा तो अपने चरणों में ही फेंकेगा, चरणों से दूर नहीं करेगा। बोलो भाई, परमात्मा अगर किसी जीव को छोड़ता है तो अपने चरणों में ही छोड़ता है। वो कहाँ छोड़ता है? अपने चरणों में। तो अभी तो हाथ का सौभाग्य मिल रहा था, टूटने के बाद आपके चरणों का सौभाग्य मिलेगा। भगवान बोले नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है कि हम चरणों में फेंकें, कहो तो हम तुम्हें बैकुंठ भेज दें, इतना दूर फेंकेंगे कि सीधे तुम बैकुंठ ही पहुंच जाओगे। धनुष बोला बैकुंठ में क्या मिलेगा हमें? बैकुंठ में मिलेगा क्या? कहे बैकुंठ में मुक्ति मिलेगी और क्या मिलेगी? बैकुंठ में रहती है मुक्ति। धनुष बोला आप अगर होते तो बैकुंठ जाना भी ठीक था, लेकिन बैकुंठ ही छोड़ के चले आए, बैकुंठ तो पड़ा खाली। <laughs> और आपके बिना बैकुंठ में भले ही मुक्ति रहती हो, लेकिन आपके बिना मुझे बैकुंठ अच्छा नहीं लग रहा। अच्छा बोलो, भगवान बैकुंठ से चले आए तो तुम बैकुंठ जाओगे, क्या करोगे वहां रह के? हैं, प्लाटिंग करोगे, मकान बनवाओगे? हैं? भगवान जब छोड़ के आ जाएगा तो बैकुंठ जाने की जरूरत नहीं है। धनुष कहता है बैकुंठ में मुक्ति है, लेकिन आप तो चले आए बैकुंठ छोड़ के, मुझे बैकुंठ मत भेजना। फिर कहा सरकार आपके चरण जहां हैं, तोड़ने के बाद अपने चरणों में डाल देना, क्योंकि बैकुंठ में मुक्ति रहती है और आपके चरणों में भक्ति रहती है, इसलिए मुझे मुक्ति नहीं चाहिए, मुझे तो भक्ति चाहिए। इसलिए कृपा करके आप तोड़ने के बाद अपने चरण शरण में डाल देना। देखो ये समर्पित हो गया ना धनुष, हो गया ना समर्पित धनुष। भगवान ने कहा अच्छा ठीक है, मैं विश्वास दिलाता हूं। लेत चढ़ावत खेचत गाढ़े, ओ काहू न लखा देख सब ठाड़े, तही छन राम मध्य धनु तोरा, ओ भरे भुवन धुनि कठोरा। जैसे भगवान ने धनुष तोड़ा तो भरे भुवन धुन घोर कठोरा, प्रभु दो चाप खंड मही धारे, दो खंड कर दिए और भगवान ने अपने चरणों में दोनों खंडों को डाल दिया। धनुष को भक्ति मिल गई। अब जैसे ही धनुष टूटा, राजाओं ने कहा आक्रमण, आक्रमण, आक्रमण करो। लक्ष्मण जी ने कहा भैया आदेश करो, आदेश करो, ये दस हजार नहीं दस लाख हो जाए, इनके फरिश्ते उतर आवे नीचे, आप आदेश करो, अकेले मैं ही पर्याप्त हूं। भगवान बोले क्या करोगे तुम? कहा सरकार क्या करेंगे, जगमा सखा निशाचर जेते, लक्ष्मण हनय निमिषमा तेते। अभी देखो एक सेकंड लगेगा, सब क्लोरोफार्म के नशे में चले जाएंगे। हाँ, होश ही नहीं रहेगा किसी को। अभी अभी देखो एक सेकंड लगेगा। भगवान ने कहा मेरे विवाह में हजारों की लाशें बिछ जाएं तो मेरा विवाह लक्ष्मण कैसा होगा बताओ, बोलो बोलो जल्दी। लक्ष्मण जी बोले अगर इनको नहीं निपटा रहे हैं तो पता नहीं ये क्या व्यवहार करें आपके साथ, तो आपको कौन बचाएगा, आपकी सुरक्षा कौन करेगा, आपकी सुरक्षा कौन करेगा। भगवान राम ने कहा देखो ऐसा है लक्ष्मण, विवाह को भगवान पर छोड़ना चाहिए, विवाह दूल्हा अपने हाथों में न ले, समझ गए हो कि नहीं? विवाह कभी भी दूल्हा अपने हाथों में न ले कि हम बड़े प्रभावशाली दूल्हा हैं, हमारे विवाह में तो तमाम व्यवस्थापक लगे हुए हैं और हमें कोई दिक्कत नहीं, हम खुद अपना विवाह संभाले। ना ना ना, अपने हाथों में न ले। और एक बात सुन लो, बड़ी अच्छी बात बता रहे हैं चेतावनी के रूप में, क्योंकि अभी थोड़ी देर में विवाह की लीला प्रारंभ होने वाली है। अभी भगवान राम का तुलसी जी के साथ, तुलसी भगवती सीता के रूप में है, किसके रूप में विराजी हैं? भगवती श्री जानकी जी के रूप में तुलसी विराजी हैं, क्योंकि इनका नाम हरिप्रिया है, इसलिए इस समय विवाह के विकल्प में केवल तुलसी ही हो सकती है, और कौन हो सकता जरा अपने विवेक से बताओ। और इनसे बढ़िया विकल्प राम जी के लिए कोई दूसरा है नहीं। इसलिए पूरा काम सिस्टम से हो रहा है, बिल्कुल मर्यादा से हो रहा है, विधिवत हो रहा है। विवाह तो हम वैसे ही करा देते, जयमाल कार्यक्रम और गान बजान हो जाता, लेकिन नियम पूर्वक होना चाहिए। भाई विवाह करो तो नियम से पूजन और वेद मंत्रों के माध्यम से विवाह होगा, केवल सांसारिक गीत या लोकगीत या भक्ति गीतों से ही नहीं, वेदवाणी से विवाह संपन्न होगा। और उसमें पंद्रह बीस मिनट लगेंगे, अभी पाँच मिनट तो हम ही ले जाएंगे, तो लगभग लगभग जो है समय एक बजने जा रहा, एक बज गया, एक बज के तीन मिनट, और डेढ़ बजे तक पूरा कार्यक्रम हो जाएगा, आरती शुरू हो जाएगी। तो आइए सुनिए, भगवान राम ने कहा विवाह में हम दूल्हा की भूमिका में हैं, और लक्ष्मण तुम, लक्ष्मण जी बोले हम तो नहीं हैं दूल्हा। अरे तुम भी दूल्हा हो, तुमको पता नहीं है, थोड़ी देर में तुम्हारी भी घोषणा होने वाली है।
क्यों भाई, होगी कि नहीं? और सुनो, जो दो घर में भाई रह गए ना, भरत और शत्रुघ्न, वो भी दूल्हा, उनकी भी थोड़ी देर में घोषणा होने वाली है, वो भी दूल्हा, हम चारों भाई दूल्हा। तो भैया फिर दुल्हने चार, अरे चार ही तो हैं, पांचवी है ही नहीं, न तीन है न पांच हैं, चार हैं। लक्ष्मण जी बोले भैया ये पहले से प्रोग्राम सेट था क्या? अरे बोले ब्रह्मा जी ने तय कर दिया था, ये तो विधि का विधान था, जहीं बिरंच रच सिए समारी और तहीं श्यामल बर रचु बिचारी। वहां चार राजकुमार, यहाँ चार राजकुमारियां। बोलो भाई ये विधि का विधान ही था कि नहीं था? इसलिए चिंता नहीं करो, तुम्हें कुछ भी नहीं करना, तुम चुपचाप रहना। फिर विवाह को कौन निर्विघ्न संपन्न कराएगा? का विवाह को भगवान कराते हैं, विवाह को भगवान पे छोड़ना चाहिए। बेटी के बाप को भी घबराना नहीं चाहिए, बेटी के बाप को भी ये नहीं घबराना चाहिए कि अब मैंने रिश्ता तय कर दिया, बाराती समाचार मिल गया है कि कहा तो था दो से बाराती आएंगे, लेकिन अब अभी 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 फोन पर बात हुई, मोबाइल फोन पर बात हुई तो कह रहे पाँच सौ आ रहे हैं, अब क्या होगा? घबराना बिल्कुल नहीं चाहिए, भगवान पर छोड़ देना चाहिए। अगर दो सौ की जगह पाँच सौ बाराती भी आ जाएंगे तो रिद्धियां सिद्धियां संभालेंगी भगवान की आज्ञा से, तुम्हारी बेटी का विवाह निर्विघ्न संपन्न होगा। घबराने की कोई जरूरत नहीं है, बिल्कुल नहीं घबराना चाहिए। विवाह में व्यवस्थापक भगवान को बनाओ। इसलिए जब हम लोग विवाह को प्रारंभ करते उसके पहले हम देवी देवताओं को मनाते हैं कि नहीं मनाते? बोलो। जितने भी हमारे कुल के देवी देवता, गांव नगर के देवी देवता होते हैं, उन सबके पास जाते हैं कि नहीं? उनकी पूजा करते हैं कि नहीं? उनको निमंत्रण देते हैं कि नहीं? और यही प्रार्थना करते हैं कि आप ही संभालना। और सबसे पहले तो हम गणेश जी को ही संभालते हैं, गणेश जी से प्रार्थना करते हैं, उन्हीं से मन्नत मानते हैं कि आप संभालना, आप संभालना, पूरी तरह से आप ही संभालना। तो गणेश जी भगवान संभालते हैं, और भी जो सहयोगी देवी देवता हैं वो सब संभालते हैं। इसलिए कभी घबराना नहीं चाहिए। भगवान राम ने भी कहा कि मेरे भी विवाह को भगवान संभालेगा। राम जी बोले भगवान, लक्ष्मण जी बोले भगवान ही जब दूल्हा बन गया तो अब कौन भगवान संभालेगा? अरे दूल्हा तो भगवान ही ना बना है, तो कौन कौन भगवान संभालेगा? राम जी ने कहा बस यही तो लक्ष्मण तुम्हारी भूल है। क्या ये राजा दस हजार नहीं दस लाख आ जाएं तब भी हमें चिंता नहीं है, और ना हमको जनकपुर से, ना हमको अवधपुर से सेना बुलानी पड़ेगी, और ना जनकपुर की सेना से कहना पड़ेगा, और ना हमको किसी बलवान की जरूरत पड़ेगी। फिर कौन संभालेगा? कहा मैंने कहा ना भगवान संभालेंगे। वो सुन लो लक्ष्मण, संसार का भगवान तो मैं हूं, राम पूरी दुनिया का भगवान राम है, और राम का भगवान परशुराम है। आएगा दो मिनट में सब सरेंडर हो जाएंगे, ये सब हथियार वथियार डाल के राइट हो जाएंगे, हाथ जोड़ के खड़े हो जाएंगे। अच्छा बोलो भाई, इतने जल्दी सरेंडर कोई करा पाया किसी को? जल्दी बोलो, है? जितने जल्दी परशुराम के आने पर दस हजार राजा, और इतिहास बन गया प्यारे, एक साथ दस हजार व्यक्ति कभी सरेंडर हुए क्या? बोलो भाई।
एक साथ दस हजार, एक साथ, ये इतिहास बन गया है और ये सब सरेंडर हो जाएंगे। लक्ष्मण जी बोले तो परशुराम कहाँ रहते हैं? कहे तुम्हें इससे क्या मतलब, कहाँ रहते हैं, जहां रहते होंगे वहीं से आ जाएंगे और सब मामला बन जाएगा, हमें विश्वास है। लक्ष्मण जी बोले तो ठीक है। राजाओं ने तलवारें निकाल ली, लेकिन धनुष से आवाज आई, टूटने के बाद भी आई आवाज, क्या कि पहले हमारी बात तो सुन लो, किस पर वार करने जा रहे हो? का जिसने तोड़ा है उस पर वार करेंगे और सीता को छीन करके ले जाएंगे, और जनक आएंगे तो जनक को बांध देंगे, ये राजकुमार आगे आएंगे तो इनको बांध के डाल देंगे। धनुष ने कहा इनकी क्या गलती है? अरे गलती है ये ने तोड़ा, और टूटना था तो तुम हमसे क्यों नहीं टूटे? सबसे बड़ी गलती तो धनुष तेरी है कि जब दस हजार पहुंच गए थे तो टूटना चाहिए था कि नहीं? झगड़ा तो तूने बढ़ाया, पूरा मामला खटाई में तूने किया। अगर तू ही पंचायत निपटा देता दस हजार से टूट जाता, मामला निपट जाता, लेकिन झगड़ा तूने बढ़ा दिया पूरा। धनुष बोला सुनो, आप जब दस हजार आए तो हमारा मूड बन गया था टूटने का, हैं? राजाओं ने कहा मूड बन गया था, तो फिर मूड खराब कैसे हो गया, बिगड़ कैसे गया मूड जब बन गया था? धनुष बोला जहां से हम टूट रहे थे, तुम दस हजार में कोई ऐसा मूर्ख था वो वहीं से पकड़े था, अब हम टूट रहे थे वो टूटने नहीं दे रहा था। राजाओं ने कहा ठीक कहा, गलती हम मूर्खों की है, पहले उसको देखो जिसने ये व्यवस्था खराब की। तो आप सही में तलवारें चलाना शुरू कर दी इन्होंने। तब तक सतानंद जी से विश्वामित्र जी बोले इनको लड़ने दो, तुम जयमाला कार्यक्रम जल्दी करा दो, जयमाल कार्यक्रम हो जाएगा तब तक परशुराम जी आके इनको सरेंडर करा देंगे, वो आराम से विवाह हो जाएगा, लेकिन सीता जी को जल्दी भेजो, तुरंत भेजो। अब अब जब तक इनको लड़ने दो, ये आपस में लड़ रहे हैं, कौन था मूर्ख, कौन था, कौन पकड़े था, धनुष तो टूट रहा था लेकिन आपस में ही तुम सब पकड़े थे। उसी समय सतानंद जी ने सीता जी से सतानंद तव आयसु दीना और सीता गवन राम पहिकीना।